द्वितीय सहायक मतदान अधिकारी के कर्तव्य। द्वितीय मतदान अधिकारी अमिट स्याही का भार साधक होगा। इसके पास मतदाता रजिस्टर एवं मतदाता पर्ची पीली व नीली होगी। पीली जिला परिषद के लिए और नीली पंचायत समिति के लिए। जैसे ही मतदाता मतदान अधिकारी के पास आएगा, वह मतदाता के बाएं हाथ की तर्जनी का निरीक्षण करेगा कि इस पर कोई अमिट स्याही का चिन्ह तो पहले से नहीं लगा हुआ है। मतदाता की बाईं तर्जनी के नाखून एवं चमड़ी के रिज युग्म पर अमिट स्याही का निशान लगाएगा। अमिट स्याही लगाने से पहले देखा जाए कि अंगुली पर कोई चिकनाई वगैरह नहीं लगाई गई है। अगर लगाई गई है तो वह उसे कपड़े से साफ करने के उपरांत ही अमिट स्याही लगाएं। इस प्रकार से चिन्ह लगाना है। मतदाताओं के रजिस्टर प्रारूप बारह में मतदाता की निर्वाचक नामावली क्रम संख्या लिखेगा एवं मतदाता के हस्ताक्षर एवं अंगूठा निशानी लेगा। जिला परिषद व पंचायत समिति सदस्य के निर्वाचन हेतु एक ही मतदाता रजिस्टर संधारित किया जाएगा, यानी कि एक ही रजिस्टर होगा, मतदाता रजिस्टर दो दो नहीं होंगे। जिला परिषद और पंचायत समिति के लिए एक ही मतदाता रजिस्टर होगा। मतदाता रजिस्टर प्रारूप बारह में मतदाता जो पहचान दस्तावेज लाता है उसे दर्शाते हुए दस्तावेज के क्रमांक के अंतिम चार डिजिट रजिस्टर प्रारूप बारह के अभियुक्ति कॉलम में अंकित किए जाएंगे। मतदाता के हस्ताक्षर का आशय मतदाता का नाम व उपनाम है, केवल निशान नहीं, यानी कि हस्ताक्षर जो है वो पूर्ण हस्ताक्षर होंगे। यदि मतदाता अपना अंगूठा लगाता है तो मतदाता के बाएं हाथ का अंगूठा लगवाएं। यदि बाएं हाथ का अंगूठा नहीं है तो दाएं हाथ का अंगूठा लगवाएं। यदि दोनों अंगूठे नहीं हैं तो बाएं हाथ की अंगुलियां की छाप लें। यदि बाएं हाथ की उंगलियां नहीं हैं तो दाएं हाथ की उंगली की छाप लें। द्वितीय मतदान अधिकारी द्वारा मतदाता को दो मतदान पर्ची पीले रंग की जिला परिषद और नीले रंग की पंचायत समिति सदस्य के मतदान हेतु जारी करना अनिवार्य है। यानी कि दो प्रकार की पर्चियां दी जाएंगी मतदाता को, जिसमें वह मतदाता रजिस्टर प्रारूप बारह की क्रम संख्या तथा मतदाता की निर्वाचक नामावली की क्रम संख्या अपने लघु हस्ताक्षर के साथ अंकित करेगा। मतदाता को मतदाता रजिस्टर में प्रविष्ट मतदाता पर्चियों के आधार पर क्रमानुसार मतदान मशीनों में उनके मत रिकॉर्ड करने के लिए अनुमति दी जाएगी।
ये आपका मतदाता रजिस्टर है जिसमें ये क्रम संख्या एक दो तीन चार पाँच है, इसी प्रकार से आगे चलती रहेगी। ये यहाँ पे दूसरा जो कॉलम है निर्वाचक नामावली में निर्वाचक का क्रम संख्या है, यानी कि जो मतदाता सूची है उसमें मतदाता की क्या क्रम संख्या है, ये इधर वार्ड संख्या आ जाएगी और वार्ड संख्या के बाद में ओब्लिक करके ये उसकी क्रम संख्या आ जाएगी। और यहाँ पर निर्वाचक के हस्ताक्षर या अंगूठा निशानी लेनी है, जो साइन करे उसके साइन लेने हैं और जो साइन नहीं करे उसके बाएं हाथ का अंगूठा का निशान लेना है। और यहाँ अभियुक्तियों में लिखना है कि जो भी वो पहचान दस्तावेज़ लेके आया उसके अंतिम चार डिजिट आपको लिखने हैं। जैसे कि यहाँ एपिक लेके आया है तो वन टू थ्री फोर ये इसके अंतिम चार डिजिट हो गए। और यहाँ पासपोर्ट है तो उसके अंतिम चार डिजिट हो गए। और ये जो अन्य दस्तावेज़ है उनके, और जैसे you I D है तो उसके अंतिम चार डिजिट हो गए। और दृष्टिबाधित है या दिव्यांग है तो उसके लिए डबल ए यहाँ लिख दिया और दृष्टिबाधित यानी दृष्टि लिख दी। तो ये अभियुक्तियों के कॉलम में इस प्रकार की एंट्री आपको करनी है और सारी जानकारी आप यहाँ से देख लें। अब जो मतदाता पर्ची होगी वो यहाँ po2 द्वारा मतदाता को जो पर्ची जारी करेंगे वो है, इसमें मतदाताओं के रजिस्टर के स्तंभ एक के अनुसार निर्वाचक की क्रम संख्या। मतदाता रजिस्टर जो है, जैसे ये मतदाता रजिस्टर, इसमें से ये जो क्रम संख्या है ये वाली, ये क्रम संख्या आपको यहाँ भरनी है इस जगह पे। यहाँ पे जैसे एक नंबर कॉलम में जो भी है, एक नंबर कॉलम में ये जो पहला व्यक्ति है ये ये एक नंबर कॉलम। और उसके बाद यहाँ लिखा हुआ है निर्वाचक नामावली में यथा प्रविष्ट निर्वाचक की क्रम संख्या। तो क्रम संख्या जो एक बटा एक सौ इक्कीस यानी कि एक तो वार्ड हो गया और एक सौ इक्कीस उसकी खुद की क्रम संख्या हो गई। तो ये यहाँ लिखा हुआ है एक बटा एक सौ इक्कीस। और मतदान अधिकारी के लघु हस्ताक्षर कर देने हैं, po2 जो है उसके लघु हस्ताक्षर कर देगा। मतदाता पर्ची मतदाताओं के रजिस्टर के स्तंभ एक के अनुसार, और ये जो यहाँ डिटेल दी गई है। तो जिला परिषद के लिए पीली पर्ची दी जाएगी और पंचायत समिति के लिए नीली पर्ची दी जाएगी। दोनों ही पर्चियाँ सिर्फ कलर में अलग होगी, बाकी उनमें जो एंट्रीज होंगी वो सेम टू सेम रहेगी। अमिट स्याही लगाने के संबंध में ये जो सूचना दी गई है कि अमिट स्याही किस प्रकार से लगाएंगे। अमिट स्याही मतदाता के बाएं हाथ की तर्जनी अंगुली पर ही लगाई जाएगी, परंतु केवल एक बिंदु मात्र लगाने के स्थान पर अंगुली के नाखून के ऊपरी सिरे से प्रारंभ कर पूरे नाखून से होते हुए चमड़ी के जोड़ तक लंबे रूप में लगाई जाएगी। इस कारण पहले से ही अधिक मात्रा में अमिट स्याही मतदान दलों को उपलब्ध करवाई जाएगी।
यदि ऐसा देखने में आए कि किसी निर्वाचक के ने अपनी उंगली पर लगाए जाने वाले अमिट स्याही के चिन्ह को प्रभावहीन करने के लिए अपनी उंगली पर कोई तेलीय या चिकनाई युक्त पदार्थ लगा दिया है तो उस निर्वाचक की उंगली पर अमिट स्याही का निशान लगाने के पूर्व उपलब्ध कराए गए कपड़े के टुकड़े की सहायता से ऐसा तेलीय या चिकनाई युक्त पदार्थ मतदान अधिकारी द्वारा हटाया जाना चाहिए। यदि कोई मतदाता बाएं तर्जनी का निरीक्षण या चिन्ह लगवाने से इनकार करे, जैसे कि अमिट स्याही नहीं लगवाने से इनकार करे, ऐसे एलर्जी आदि कारणों का उल्लेख करे या उसके बाएं तर्जनी पर ऐसा कोई चिन्ह पहले से ही हो या स्याही हटाने की दृष्टि से कोई भी कृत्य करे तो उसे मत नहीं देने दिया जाएगा। कि चिन्ह चिन्ह जो है वो इस तरीके से लगाया जाएगा।